पहला प्रश्न पढ़ो। प्रणाम आचार्य जी, आज शिविर के दौरान कुछ हुआ जिसे समझने में मैं परेशान होता हूँ। स्वयंसेवक के द्वारा जब ये सुनने को मिला कि आचार्य जी के के सामने जो सवाल रखना बिल्कुल खुलकर रखना, एकदम खरा, कुछ भी मत छुपाना, पूरा खुल जाना, तो ये सुनकर मन बड़ा विचलित हुआ, मानो रोना ही आ गया। थोड़ी देर में मन शांत हुआ, परंतु बड़ी दुविधा हुई कि ऐसा क्यों हुआ। आचार्य जी, इस प्रश्न में ऐसा क्या था जिसको सुनने से ऐसा असर हुआ? कृपया दुविधा सुलझाने में मदद करें।
किनका है? हजार बातें हैं, कहाँ से शुरू करें? हुँ? कहीं से भी शुरू कर लेते हैं। बातें सब एक हैं, क्योंकि पहुंचेंगी एक ही जगह। सुना है? बात निकली तो हर बात पे रोना आया। हुँ? क्या कहें हम कि हमें किस बात पे रोना आया। कह लीजिए कि रोना इस बात पे आया कि इतना कुछ क्यों है ज़िंदगी में रोने के लिए, और कह लीजिए कि रोना इस बात पर आया कि जब रोने की बिल्कुल ज़रूरत ही नहीं थी तो रोते क्यों रह गए ज़िंदगी भर। हम्म? जो भी कहेंगे, जिस भी दिशा से कहेंगे, ठीक ही होगा। दो दृष्टियां हैं आदमी के जीवन को देखने की। कह सकते हैं कि जीवन समंदर है दुखों का, कोई और छोर नहीं, एक एक बीतता पल समुंदर की एक बूंद भर है। दुख का समुंदर है, कोई बूंद समुद्र से अलग प्रकृति, चरित्र या गुणधर्म वाली तो हो नहीं सकती। तो बूंद बूंद में दुख ही समाया हुआ है, पल पल दुख से ही रंजित है। एक तरीका तो ये है। और जो ऐसे देख रहे हो बिल्कुल गलत नहीं कह रहे। और दूसरी दृष्टि ये है कि जीवन आनंद है, मुक्ति है, दुख है क्या एक झूठे सपने के अलावा जो उतना ही झूठा है जितना सुख। और जो ये कह रहे हैं, जाहिर है गलत वो भी नहीं कह रहे। बातें दोनों ही सही हैं, पर दोनों में से हमें एक समय पर एक ही बात याद रहती है। जब संसार के साथ होते हैं तो हमें यही याद रहता है कि दुनिया दुख का समंदर है और किसी तरह से हमें दुख से अपनी रक्षा करनी है। तो आदमी दुनिया का फिर इस्तेमाल भी करता है और दुनिया के खिलाफ किसी तरीके से अपने आप को सुरक्षित भी रखना चाहता है। ये मन की आम स्थिति होती है रोज की दिनचर्या में। दुख आया आया आया, भागो सुख की तरफ, भागो सुख की तरफ, और सुख मिल नहीं रहा, मिल नहीं रहा, यही बहुत बड़ा दुख है। हम आमतौर पर ऐसे जीते हैं। और जब लगे कि ऐसे जीना बड़ा दुष्कर हो रहा है, तो फिर हम बढ़ चलते हैं कुछ ऊंचे सिद्धांतों की ओर। क्या कहते हैं ऊंचे सिद्धांत? आनंदो अहम, मैं आनंद मूर्ति हूं। निरामयो अहम, मुझे कोई बीमारी, कोई रुग्णता कभी पकड़ नहीं सकती। बोधो अहम, मैं बोध मात्र हूं। भ्रम, भय, अज्ञान, अंधेरे का मेरे अस्तित्व में कोई स्थान नहीं। और हम ये सब बातें दोहरानी शुरू कर देते हैं। ऐसी बातों से लाभ तो होगा ही, क्योंकि सिद्धांत ऊंचे हैं, ऊंचे हैं, शुद्ध हैं, सत्य हैं, पर हैरत की बात यह कि ऐसे सिद्धांत भी हमारे बहुत काम आते नहीं। हमने खूब सुना है कि सुख दुख धूप छांव ऊंच नीच, इनमें रखा क्या है। कोई है जिसने ना सुना हो? हमें खूब बताया गया है द्वैत के झूले से नीचे उतर जाओ, इस झूले पर जब तक रहोगे तुम्हारा सर घूमता ही रहेगा, चक्कर खाते रहोगे। और जब हम ये बातें सुनते हैं तो हमें भाती भी हैं, कदाचित हमारे काम आती भी हैं, पर उनका प्रभाव थोड़ी देर को होता है, उतर जाता है। तो इन दो माहौलों में आमतौर पर रहता है मन, या तो संसार में डूबा हुआ या सिद्धांतों की शरण लेता हुआ। संसार कहता है दुख सच है, दुख झूठ नहीं है, मिथ्या नहीं है, भ्रम नहीं है, दुख सच है और इसीलिए तुम्हें सुख कमाना होगा। इसलिए दुनिया में जो भी जी रहे हैं उन सबका उद्देश्य एक ही है, दुख को न्यून करना और सुख को अधिकाधिक प्राप्त करना, है ना। और सिद्धांतों के पास जाते हो तो वहां कह दिया जाता है अरे सुख दुख ये बेकार की बातें, सिद्धांत गलत तो है नहीं, बिल्कुल ठीक है, हमारे काम क्यों नहीं आता? काम हमारे इसलिए नहीं आता क्योंकि हमसे बहुत दूर का है। इसीलिए कभी कोई सिद्धांत पढ़कर नहीं रो पड़ोगे तुम, बड़ा मुश्किल है, वो छू ही नहीं पाएगा आपको, आप रोएंगे कैसे? तपती हुई भाप हो बिल्कुल, वो भी आंसू की बूंद बनकर लुढ़कती कब है? जब वो किसी शीतल तल को स्पर्श करती है तभी ना। देखा है भाप कैसी मोती सी बूंद बनकर लुढ़कती है, कब? जब वो किसी शीतल सतह का स्पर्श पाती है, फिर आंसू बह चलते हैं। ऐसे ही समझ लो ये काया है, ये काया है और ये काया भरी हुई है ज्वर से, ताप से, इससे भाप ही भाप उठती है, भाप ही भाप उठती है। लेकिन वो भाप हमारी कभी आंसू नहीं बनने पाती, वो भाप ही रहती है। और जानते हो भाप इतनी खतरनाक होती है, कि आप पर तपता पानी डाल दिया जाए, आप बच जाएँ, पर आप अगर भाप की चपेट में आ गए तो बच नहीं पाएंगे। गर्म खौलते पानी का जला बच सकता है, पर भाप का जला बड़ी दुर्गति को प्राप्त होता है। वो भाप हमारे पूरे तंत्र को खौलाती रहती है, जलाती रहती है। आंसू बनकर कभी बहती नहीं। सिद्धांत भी आ जाते हैं तो भी आंसू बहते नहीं सिद्धांतों के सामने। आंसू सिर्फ तब बहते हैं जब यहां से उठती हुई भाप यहां पर किसी शीतलता का स्पर्श पाती है, भाप बूंद बन जाती है, वो बूंद फिर यहां से बह चलती है, सिर्फ तब। क्या कहेंगे उस माहौल को जिसमें जीवन का दुख, जीवन का ज्वर कुछ ठंडक पा जाता है, जरा निष्ताप हो जाता है। वो माहौल बड़ी करामात की चीज है, उसको समझिएगा। संसार काम नहीं आता, क्योंकि संसार तो यही बताता है कि जिन उलझनों में उलझे हुए हो वही सब कुछ है, जिस झूले में झूल रहे हो वही जीवन है तुम्हारा। जो मुद्दे, जो मसले, जो उलझाव, जो शिकायतें तुमने पकड़ रखी हैं, जो उद्देश्य तुमने बना रखे हैं, उनसे अधिक जीवन का कोई सत्य नहीं। संसार ये सब बताता रहता है और सिद्धांत बता देते हैं कि अरे छोड़ो तुम, क्या संसार की बातें, आओ तुम्हें ऊंची बात बताएं। और वो ऊंची बातें मैं कह रहा हूं निस्संदेह शत प्रतिशत सत्य ही हैं, उतनी ही सत्य हैं जितनी कोई बात सत्य हो सकती है। जिस सीमा तक बात की पहुंच है उस सीमा तक सिद्धांतों की सब बातें बिल्कुल सच्ची हैं, लेकिन वो सच्ची बातें काम नहीं आती। काम तो आपके एक ऐसा संधि स्थल आएगा जहां संसार सिद्धांत को गले लगा रहा हो, जहां धरती आसमान का आलिंगन कर रही हो। क्योंकि आप तो हो संसारी और आपको दे दिए गए ऊंचे सिद्धांत, वो ऊंचे सिद्धांत आकर्षक तो हैं, आप उनके सामने नमित हो सकते हो, लेकिन आप उन्हें छू तो पाते नहीं ना। और बिना स्पर्श के याद रखना, भाप आंसू नहीं बनेगी, मोती नहीं बनेगी।
अपनी बात नहीं कर रहा हूं, गुरु की बात कर रहा हूं। कौन होता है गुरु? गुरु वो होता है जिसमें संसार और सत्य एक साथ मिल बैठते हैं, एक असंभव संधि होती है जहां। जैसे धरती आसमान किसी ने एक साथ देख ली हो, जैसे ये तल और वो तल बाह में बाह डालकर चल रहे हो, तब जाकर के आपका हृदय पसीजता है, तब आपको समझ में आता है कि जो बातें सिद्धांतों ने कही थी वो बिल्कुल ठीक हैं। किसके लिए ठीक है? संसारी के लिए ठीक है। ये दोनों मिल गए। गुरु सामने आता है तब पता चलता है कि वो जो बात थी वो सिद्धांत मात्र नहीं थी, वो जीवन हो सकती थी। फिर आंसू बहते हैं। दो कारणों से उनकी हम बात कर चुके। पहली बात ये कि कितना दुख सहा मैंने, ये दुख का आंसू है। और दूसरी बात ये कितना आसान है उस दुख से मुक्त हो जाना, ये आनंद का और मुक्ति का आंसू है। दोनों एक साथ। गुरु साक्षात प्रमाण होता है शास्त्रों का, शास्त्रीय सिद्धांतों का, श्लोकों का। उसमें संसार भी होता है। संसार का होना जरूरी है, क्योंकि संसार नहीं तो आपको इतना सताया है। गुरु में संसार ना हो तो आपको यकीन कैसे आएगा कि कोई संसारी भी संसार के पार जा सकता है? बताओ मुझे। गुरु सामने आता है तो आपको दिखाई देता है कोई ऐसा जो बिल्कुल आपके जैसा है, बिल्कुल ही आपके जैसा है, आप ही की तरह जन्म, आप ही की तरह खाना पीना, आप ही की तरह वृत्तियां, आप ही के जैसा मानव, बिल्कुल जो कुछ आप में है उसमें भी मौजूद है। चूंकि जो कुछ आप में है उसमें भी मौजूद है, इसीलिए वो आपको समझ सकता है। आप जब कहते हो कि कुछ चाहा था मिला नहीं, दिल टूटा है, तो आपको समझ सकता है, क्योंकि वो जानता है दिल का टूटना, इंसान है आपकी तरह ही। आप जब कहते हो कि कुछ बहुत आकर्षक लग रहा है, किसी से स्नेह जुड़ गया है, या किसी का वियोग बहुत तड़पाता है तो वो समझ सकता है, क्योंकि जो रसायन आपके शरीर में मौजूद हैं उसके शरीर में भी मौजूद हैं। जिस मूल वृत्ति से प्रेरित होकर के आप जी रहे हो, उस मूल वृत्ति का अनुभव वो भी करता है। लेकिन आपके जैसा पूरी तरह होते हुए भी वो उन बातों को भी सत्यापित करे दे रहा है, प्रमाणित करे दे रहा है, जो शास्त्रों और सिद्धांतों में लिखी हैं। तो आप कहते हो इतना आसान था, इतना आसान था, किसी मेरे जैसे के लिए ही इतना आसान था। गुरु के लिए बहुत जरूरी है बहुत हद तक आपके ही जैसा होना। अच्छा बताइए, आपको आसमान तक जाना हो, ऐसी सीढ़ी आपके क्या काम आएगी जो जमीन से एक किलोमीटर ऊपर से शुरू होती हो और फिर आसमान तक जाती हो? बोलो। और ऐसी सीढ़ी क्या काम आएगी जो आसमान से ही शुरू होती हो और आसमान में ही खत्म हो जाती हो? आएगी काम? आपके काम तो वही सीढ़ी आएगी ना जिसका एक सिरा बिल्कुल वही होना चाहिए जहां आपके कदम हैं। गुरु सीढ़ी जैसा होता है, एक सिरे पर वो बिल्कुल आपकी तरह है, आपके सामने है, प्रकट है, उपस्थित है, सशरीर है। दूसरे सिरे पर वो वहां है जहां आपको भी होना ही है। निचले सिरे पर वो भी वैसा ही भाप भाप है जैसे आप हैं, और दूसरे सिरे पर उसमें कुछ नहीं है, बस शीतलता है। तो वो है गुरु जो एक सिरे पर आपकी तरह ही भाप और दूसरे सिरे पर पूर्ण शीतलता है। जब भाप मिलेगी शीतलता से तो आंसू तो बहेंगे। समझ में आ रही है बात?
हम जैसे जी रहे हैं, एक तरफ तो उसमें इतनी वेदना है कि छाती फट जाए किसी की, और दूसरी तरफ ये जो हम खेल तमाशा कर रहे हैं ये बिल्कुल बच्चों की बात है, इसमें वेदना कैसी, दुख कैसा। इन दोनों बातों को एक साथ समझना है। अलग-अलग इन दोनों बातों को समझने में कुछ रखा नहीं है। ये बड़ी सूक्ष्म विद्या है। दुख को अनुभव करते हुए भी ठीक दुख के पल ही ये जानना कि ये सब खेल तमाशा है। और जब ये जानना कि ये सब खेल तमाशा है तो दुख के विरुद्ध खड़े नहीं हो जाना, दुख को झुठलाने नहीं लग जाना, दुख के अनुभव में और पूर्णता से उतर जाना। दुख अनुभव करना प्राकृतिक बात है, दुख का विरोध करना भी उतनी ही प्राकृतिक बात है। दुख का अनुभव करते हुए भी दुख का विरोध करने की जरूरत न समझना, ये कोई बात हुई, ये बड़ी बात है, ये आध्यात्मिक बात है। सुख का अनुभव करते हुए भी सुख को बढ़ाने की या सुख को सुरक्षित रखने की जरूरत न समझना, ये कुछ बात हुई। और ये करा जा सकता है। इसको करने के अलावा कोई चारा नहीं है। काया को तो दुख सुख का ही झूला झूलना है, और काया में जो पंछी कैद है उसे खुले आकाश उड़ान भरनी है। दोनों को अपना अपना धर्म निभाने दीजिए ना। हम्म, काया वो करे जो काया जानती है, बस पंछी के लिए पिंजड़ा ना बन जाए। पंछी को वो करने दीजिए ना जो पंछी का धर्म है, स्वभाव है, उसे उड़ना है, उड़ने दीजिए।
खास तौर पर तब उड़ने दीजिए जब ये प्रमाणित हो ही जाए कि पिंजड़े के होते हुए भी कैसे उड़ा जा सकता है। अध्यात्म पिंजड़ा तोड़ने का विज्ञान नहीं है, वो पिंजड़े के होते हुए भी पिंजड़े के पार उड़ने की विद्या है। हम्म?
तो फिर अभी जो हम दुख में है उसके आँसू कहाँ से आते हैं?
उसके आँसू दुख से आते हैं, उसके आँसू अपनी असहायता और मजबूरी के भाव से आते हैं। उनमें बोध नहीं होता, बस छटपटाहट होती है, उनमें कोई बोध नहीं है। इसीलिए हमारे आँसू हमें कोई ठंडक थोड़े ही पहुंचाते हैं। रोते हुए आदमी को देखिए, वो और उद्विग्न हो जाता है। रोते हुए आदमी को देखिए, उसका चेहरा कैसा विकृत हो जाता है। और एक रोना दूसरा होता है जिसमें सौंदर्य होता है। आमतौर पर लोगों को रोते हुए देखा है, जब वो रो रहे होते हैं तो चेहरा ही बिगड़ जाता है। किसी रोते हुए आदमी की तुम फोटो ले लो या वीडियो बना लो, वो रोना बंद कर देगा, आपसे कहकर डिलीट करो, ये गलत काम किया हमारे साथ, उसके सब आँसू रुक जाएँगे। क्योंकि रोते हुए हम अक्सर खौफनाक लगने लगते हैं, चेहरा ही बिल्कुल वीभत्स हो जाता है। और रोता समझदार आदमी भी है, रोता करुणावान भी है, पर जब वो रोता है तो और खूबसूरत हो जाता है। हम्म? आंसुओं से हमारा आमतौर पर रिश्ता क्या होता है? कुछ लोग होते हैं जो आंसुओं का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए वो आंसुओं को बुलाते रहते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो आंसुओं का प्रतिकार करते हैं, वो आंसुओं को दबाते रहते हैं। दोनों ही स्थितियों में मामला कृत्रिमता का और जोर जबरदस्ती का होता है।
बोध के आंसू सहज होते हैं, बल्कि आप ही चौंक जाएं ऐसे होते हैं। आप पूछेंगे आंसू आ किस बात पर गए? क्योंकि हमें तो आदत होती है भावावेश में ही रोने की, कि भाव जब बहुत चढ़े, वो भी खास तौर पे नुकसान का या दुख का भाव, तो हम रो पड़ते हैं। तो आदत हमारी वही होती है। एक दूसरा आंसू होता है, आपको पता ही नहीं चलेगा वजह क्या है, आंसू आ गए। उन आंसुओं में सौंदर्य है। हम्म? और आपके सामने अगर कोई अनाड़ी बैठा है तो आपकी आंखें देखकर सोचेगा ये बड़ा दुखी है, ये तो रो पड़ा, और आपके आंसू मुस्कुराएंगे, कहेंगे पगला, इसे पता ही नहीं आंसुओं के आनंद का, आंसुओं की मौज का। और मैं खुशी के आंसुओं की नहीं, बोध के आंसुओं की बात कर रहा हूं। खुशी के आंसू तो उसी तल के हैं जिस तल के दुख के आंसू हैं।